तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आप जीमेल अकाउंट मतलब गूगल अकाउंट किस तरीके से बना सकते हैं, मतलब ईमेल आईडी किस तरीके से बना सकते हैं। हर एक मोबाइल में गूगल चलाने के लिए, यूट्यूब चलाने के लिए, प्ले स्टोर चलाने के लिए या फिर और भी कोई चीज चलाने के लिए एक ईमेल आईडी होना चाहिए। तो वही चीज आप किस तरीके से बना सकते हैं इस वीडियो में फुल डिटेल के साथ बताने वाला हूं। जो भी नए लोग हैं, मतलब जो भी नया मोबाइल यूज करते हैं, जिनको उतनी जानकारी नहीं है, तो वो लोग कंफ्यूज रहते हैं कि जीमेल आईडी, गूगल आईडी या फिर ईमेल आईडी किस तरीके से बन सकता है। तो उन्हीं लोगों के लिए वीडियो है, जिनको पता है तो वो वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए, फुल डिटेल के साथ ए टू जेड जितना भी चीज होता है सब मैं कवर करने वाला हूँ।
तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के गूगल को ओपन कर लेना है। देखिए यहाँ गूगल है, इस पर मैं क्लिक मारता हूँ। तो देखिए सबसे ऊपर यहाँ टाइप करने का आता है, टाइप करने के बाद सर्च करना होता है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जीमेल अकाउंट। जैसे ही आप जीमेल लिखने जाएंगे तो देखिए यहाँ एक ऑप्शन आ जाएगा जीमेल क्रिएट। तो आप लिख भी सकते हैं जीमेल क्रिएट या फिर जीमेल अकाउंट भी लिख सकते हैं, जो भी लिखना है। लिखने के बाद आपको सर्च करना है। जैसे सर्च करेंगे बहुत सारे अलग-अलग वेबसाइट आएंगे, तो आपको ये वाले वेबसाइट पे नीचे आना है। देखिए support dot Google dot com, ये देखिए ऊपर दिया है और नीचे दिया है create a Gmail account, Gmail help Google support. तो इस पर आपको क्लिक मारना है यही वाले वेबसाइट पे। तो जैसे आप क्लिक मारेंगे तो कुछ इस तरह का दिखेगा। तो ये सैमसंग का मोबाइल है, इसलिए यहाँ पे एक्सेप्ट और कंडीशन मतलब परमिशन मांग रहा है। तो बहुत सारे मोबाइल में डायरेक्ट खुल जाएगा वो वाला पेज जहाँ पे जीमेल अकाउंट बन सकता है। और अगर आपका सैमसंग या फिर कोई अदर कंपनी का मोबाइल है तो बहुत सारे में इस तरह का परमिशन मांगता है, तो यहाँ से आपको परमिशन दे देना है। तो परमिशन देने के लिए एक्सेप्ट एंड कंडीशन पे मैं क्लिक मारता हूँ और उसके बाद देखिए कुछ इस तरह का दिखेगा। तो यहाँ से आपको नो थैंक्स कर देना है। नो थैंक्स करने के बाद देखिए नया पेज ओपन हो गया, तो कुछ इस तरह का दिखेगा। तो देखिए यहाँ दो ऑप्शन दिया है, फॉर माई सेल्फ और दूसरा ऑप्शन है टू मैनेज ए बिजनेस। मतलब जीमेल अकाउंट दो तरह के होते हैं। तो हमें फॉर माई सेल्फ वाला अकाउंट बनाना है और यही आपको भी बनाना है। तो पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक मारता हूँ फॉर माई सेल्फ। जैसे आप क्लिक मारेंगे तो देखिए नया पेज ओपन हो जाएगा। तो देखिए क्लिक मारने के बाद कुछ इस तरह का दिखेगा। तो देखिए यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने के लिए आ गया जीमेल अकाउंट, गूगल अकाउंट या फिर ईमेल आईडी बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट नेम मांग रहा है और लास्ट नेम मांग रहा है। जो भी आप ईमेल आईडी बनाना चाहते हैं जिसके भी नाम से, अगर आप अपने नाम से बनाना चाहते हैं तो आप अपना नेम फिल कर देंगे, अगर किसी और के नाम से बना रहे हैं तो उनका नाम फिल कर देंगे।
तो यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं फर्स्ट नेम और लास्ट नेम में क्या क्या डालना है। जैसे अगर आप हिंदू हैं, आपका नाम है राजू कुमार, तो फर्स्ट नेम में आप राजू लिखेंगे और लास्ट नेम में कुमार लिखेंगे। अगर आप मुस्लिम हैं तो अगर आपका नाम है मोहम्मद आसिफ, तो फर्स्ट नेम में मोहम्मद लिखेंगे और लास्ट नेम में आसिफ लिखेंगे। अगर जिनका तीन आता है, जैसे मोहम्मद जावेद आलम, तो मोहम्मद जावेद फर्स्ट नेम में लिखेंगे और आलम लास्ट नेम में लिख देंगे। तो इस तरह का आप लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं। इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। ये नाम लिखने के बाद देखिए यहाँ दिया है यूज़र नेम। यूज़र नेम का मतलब होता है आपको किस नाम से ईमेल आईडी, जीमेल आईडी या फिर गूगल अकाउंट चाहिए। तो जैसे अजय कुमार के नाम से मैं ये ईमेल आईडी बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे डालूंगा अजय कुमार। तो आप जैसे जानते होंगे या नहीं भी जानते हैं तो आपके जानकारी के लिए बता देता हूं कि ईमेल आईडी, जीमेल आईडी या फिर गूगल आईडी जो भी होता है ये यूनिक होता है, मतलब सबका अलग-अलग होता है, एक जैसा किसी का भी नहीं हो सकता। इसलिए अजय कुमार नाम से तो बहुत सारे लोगों ने पहले ही बनाया होगा, तो शायद हमें ये नेम मिले या ना मिले, तो मैं डाल के देखता हूँ, अगर नहीं मिलेगा तो किसी और नाम से बना लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ डाल रहा हूँ अजय कुमार। तो देख सकते हैं मैंने अजय कुमार डाल दिया। तो देख सकते हैं कि अभी मैं यहाँ से कुछ नहीं करूँगा, नीचे दिया पासवर्ड, तो आपको कुछ भी पासवर्ड रख लेना है जो आपके यादगार में रहे, मतलब जो भी आपको याद रहे। और आठ लेटर का होना चाहिए, मतलब आठ अक्षर का कम से कम होना चाहिए या फिर आठ अक्षर से ज़्यादा होना चाहिए। तो नॉर्मल आपको दिखाता हूँ, अगर आप कम अक्षर के डालेंगे तो देखिए नहीं लेगा। तो देखिए मैं मात्र अजय डालता हूँ और पासवर्ड दिखाता हूँ। देखिए इस तरह का अजय डाला, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक मारता हूँ। तो देख सकते हैं ये पासवर्ड गलत रहा क्योंकि कम से कम आठ अक्षर का होना चाहिए, तो मैं मात्र चार अक्षर ही डाला हूँ। तो यहाँ पे आपको आठ अक्षर कम से कम या फिर आठ अक्षर से ज़्यादा डालना है। तो मैं डाल देता हूँ अजय कैपिटल लेटर में लिख देता हूँ और कुमार स्मॉल लेटर में, और उसके बाद एक दो तीन कुछ भी रख लेता हूँ ताकि थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहे। तो इस ईमेल आईडी को बाद में आप मत चेक कीजिएगा क्योंकि ये मैं नॉर्मल बना रहा हूँ, तो इसका पासवर्ड मैं बाद में चेंज कर दूँगा। तो देखिए एक दो तीन डाल दिया, और ये जो यूज़र नेम था जो हमने डाला था अजय कुमार नाम से, तो वो भी नहीं मिला है क्योंकि ये ऑलरेडी बन चुका है। तो हमें एक यूनिक यूज़र नेम मिल चुका है ए के बासठ बारह आठ सौ आठ। तो मैं इसको रख लेता हूँ, आप चाहें तो बदल भी सकते हैं, अलग नाम भी रख सकते हैं, अजय कुमार में एक दो तीन, या फिर मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं, या फिर कोई कोड ऐड कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। तो मैं फ़िलहाल इसी को रख लेता हूँ, आप चाहें तो कुछ भी रख सकते हैं। उसके नेक्स्ट पे क्लिक मारता हूँ। तो देखिए नेक्स्ट पे क्लिक मारने के बाद एक नया पेज ओपन हो गया है। इन सबको भी आपको भरना पड़ेगा, जो जो भी चीज़ लगेंगे ये सब यहाँ पे मैं फिल कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे दिया है तो मोबाइल नंबर देने के लिए बोल रहा है, मतलब फ़ोन नंबर ऑप्शनल में है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं डालेंगे तो बाद में फिर डालना पड़ेगा ओटीपी प्राप्त करने के लिए। तो मैं डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद देखिए यहाँ रिकवरी ईमेल एड्रेस है ऑप्शनल में, तो इसको डालना ज़रूरी नहीं है, इसको छोड़ देना है। उसके बाद देखिए यहाँ डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है, तो आपको अपना डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देना, मतलब भर देना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ महीना, दिन और साल। उसके बाद नीचे जेंडर है, अगर आप लड़का हैं तो लड़का के लिए मेल भर देंगे, अगर आप लड़की हैं तो फीमेल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे ऑप्शन दिया है नेक्स्ट का, तो नेक्स्ट पे आपको क्लिक मारना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक मारेंगे तो कुछ इस तरह का दिखेगा। तो यहाँ बोल रहा है मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के लिए आपके मोबाइल पे ओटीपी भेजेगा जो नंबर आपने दिया है। तो यहाँ पे आपको सेंड पे क्लिक मारना है। तो देखिए वेरिफिकेशन कोड चला गया आपके मोबाइल नंबर पे, तो यहाँ पे आपको फिल कर देना है। तो ओटीपी डालने के बाद जो भी ओटीपी आपके मैसेज में आया है उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक मारना है। तो जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक मारेंगे तो कुछ इस तरह का दिखेगा। यहाँ से आपको यस I am इन पे क्लिक मार देना है। उसके बाद देखिए फिर आएगा कुछ इस तरह का, तो आपको सबसे नीचे आना है, तो इस पर क्लिक मारना है, I agree यहाँ से कर देना है। जैसे आप I agree पे क्लिक मारेंगे तो फिर कुछ इस तरह का दिखेगा। तो यहाँ से आप देख करके समझ सकते हैं कि आपका जीमेल अकाउंट, गूगल अकाउंट या फिर ईमेल आईडी बन चुका है। तो ये जो ईमेल आईडी दिख रहा है तो यहाँ से आपको स्क्रीनशॉट कर लेना है या फिर इसको लिख लेना है कहीं पे, या फिर आपको अगर याद रहेगा आपका ईमेल आईडी जो यूज़र नेम मिला है तो आप यहाँ से कट कर देंगे। मुझे तो याद है इसलिए मैंने कट कर दिया। अब मैं दोबारा गूगल में जाऊँगा और जो ईमेल आईडी मतलब गूगल आईडी मैंने बनाया वो वाला यूज़र आईडी डाल करके और पासवर्ड डाल करके लॉगिन करूँगा। तो देखिए इस मोबाइल में मैं लॉगिन करता हूँ तो गूगल में क्लिक मारता हूँ। उसके बाद देखिए जी पे मैं क्लिक मारता हूँ और उसके बाद देखिए यहाँ पे पहले से एक ईमेल आईडी लॉगिन किया हुआ है तो इस पर मैं क्लिक मारता हूँ, यहाँ पे क्लिक मारता हूँ और उसके बाद ऐड अनदर अकाउंट पे मैं क्लिक मारता हूँ। तो देखिए यहाँ से मैं गूगल सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इस पर क्लिक मारूंगा तो थोड़ा सा चरखी की तरह घूमेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे भरने का आ जाएगा। तो जो भी यूज़र नेम मुझे मिला है, जो भी मैंने रखा था वो मैं डाल दूंगा। तो ए के उसके बाद जो नंबर था वो भी डाल देता हूँ मैं, बासठ, उसके बाद बारह आठ जीरो आठ, उसके बाद at the rate Gmail dot com भी आप लिख सकते हैं, तो मैं नहीं डाल रहा हूँ, ऐसे भी ले लेगा, लेकिन आपको डालना ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक मारना है, यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना है। और एक बात कि जो भी यूज़र नेम मिलता है वो सारे स्मॉल लेटर में ही होते हैं, मतलब छोटे अक्षरों में ही होते हैं, बड़े अक्षरों में नहीं मिलते हैं, क्योंकि ये एक पॉलिसी है।
उसके बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक मारना है। उसके बाद यहाँ से आपको I agree कर देना है। तो देखिए ये लॉगिन हो चुका है। उसके बाद आपको प्रूफ के तौर पे दिखाने के लिए मैं गूगल से बाहर आ जाता हूँ और देखिए यहाँ पे मैं क्लिक मारता हूँ तो देखिए ये वाला ईमेल आईडी यहाँ पे लॉगिन हो गया है। तो यहाँ पहले से दिया हुआ है, तो यहाँ पे मैं क्लिक मारता हूँ और उसके बाद देखिए इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए ये लॉगिन हो गया है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं।
तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसी नई जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।